नमस्कार दोस्तों, Bharat agro service your family farm में आप सभी का स्वागत है। हमारा फार्म अपर कुनकी, पिठोरिया, कांके, रांची, झारखंड में स्थित है। जैसा कि आप जानते हैं कि Bharat agro service black Bengal goats में डील करता है। भारत एग्रो सर्विस के पास पास हमेशा ब्लैक बंगाल गोट्स मौजूद रहते हैं। जिन भाइयों को ब्लैक बंगाल गोट्स में फार्मिंग करना चाहते हैं, ब्लैक बंगाल गोट्स का फार्मिंग करना चाहते हैं, मेल या फीमेल का, वो हमसे ज़रूर संपर्क करें। भारत एग्रो सर्विस के पास हर तरह का गोट्स अवेलेबल है, मौजूद है। अगर किन्हीं भाइयों को किड्स चाहिए फीमेल या मेल का, तो वो भी मिल जाएगा। अगर किन्हीं भाइयों को फीमेल दो दांत चार दांत में चाहिए, अगर किन्हीं भाइयों को लोडेड चाहिए यानी गाभिन चाहिए तो वो भी मिल जाएगा। अगर दो दांत या चार दांत में भी गाभिन चाहिए तो वो भी मिल जाएगा। हमारे यहाँ जितने भी जानवर हैं सारे वैक्सीनेटेड हैं, सारे का टीका लगा हुआ हुआ होता है, सारे हेल्दी होते हैं। एक्सपर्ट वेटनरी डॉक्टर द्वारा सारे का टीका लगाया जाता है। हम लोग डीवार्मिंग, पीपीआर और बहुत सारी वैक्सीन हैं, मैं अगर बताता चलूँ तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो डीवार्मिंग का एक प्रक्रिया मैं बता देता हूँ। डीवार्मिंग क्यों करते हैं, डीवार्मिंग से फ़ायदा क्या होता है। ब्लैक बंगाल गोट्स को ग्रेजिंग बहुत ज़्यादा पसंद है और ब्लैक बंगाल गोट्स हमेशा ग्रेजिंग करती है। ग्रेजिंग करने की वजह से उसके पेट में कीड़ा हो जाता है और कीड़ा को मारने के लिए, ताकि वो हेल्दी रहे, ताकि वो स्वच्छ रहे, इस वजह से हम लोग डीवार्मिंग करते हैं। इसी तरह पीपीआर का टीका होता है, उसी तरह इंटोटॉक्सीमिया होता है, एफएमडी होता है, एचएस होता है। हम सारे का के बारे में नहीं बताएंगे। अगर किन्हीं भाइयों को किसी चीज़ के बारे में जानना है, इसके बारे में जानना है कि गोट फार्म का कैसे, गोट फार्म को बनाएं, किस अंदाज़ में बनाएं, वो हमसे ज़रूर संपर्क करें। किन्हीं भाइयों को अगर सलाह चाहिए कि गोट फार्म खोलना चाहते हैं लेकिन इस तरह किस तरह उनको रखना है, मतलब गोट्स को, वो हमसे ज़रूर संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। किन्हीं भाइयों को अगर ट्रेनिंग चाहिए तो हम ट्रेनिंग भी देते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.